biscuit के बारे में कुछ बातें जो शायद ही आपको पता होगी। क्या आपको पता है biscuit में छेद क्यों होते हैं और पार्ले जी biscuit के पैकेट में किसकी फोटो है? चलिए जानते हैं। नंबर एक, पूरी दुनिया चौदहवीं शताब्दी से biscuit खाती आ रही है। नंबर दो, दुनिया के सबसे बड़े biscuit का वजन सत्रह हजार दो सौ छत्तीस किलो है। इसका व्यास एक सौ दो फुट है। नंबर तीन, बीसवीं शताब्दी में सबसे ज्यादा बिकने वाला biscuit ओरियो है। यह एक अमेरिकन कंपनी नैबिस्को का biscuit ब्रांड है। नंबर चार, biscuit में छेद क्यों होते हैं? दरअसल biscuit का आकार थोड़ा मोटा होता है। आमतौर पर biscuit पकाने पर सही से पक नहीं पाते, इसलिए biscuit में छेद किए जाते हैं। नंबर पाँच, कर्नाटक में रहने वाली रामावा ने बचपन से लेकर अब केवल पार्ले जी biscuit खाया है। नंबर छह, बहुत कम ही biscuit खाने वालों को यह पता होगा कि कुकी डे भी मनाया जाता है। चार दिसंबर को हर साल नेशनल कुकी डे होता है। नंबर सात, अठहत्तर सालों से चला आ रहा है आपका पसंदीदा biscuit पार्ले जी। कंपनी की शुरुआत सन उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी, लेकिन उन्होंने सन उन्नीस सौ उनतालीस में biscuit का उत्पादन शुरू किया था। उन्नीस सौ अस्सी तक पार्ले जी biscuit का नाम पार्ले ग्लूको था। पार्ले जी biscuit ने आज तक अपना लोगो नहीं बदला है। पार्ले जी में जी का मतलब ग्लूकोज था, लेकिन अब बदल कर जीनियस कर दिया। पार्ले एक गांव का नाम है। पैकेट पर मौजूद लड़की का चित्र काल्पनिक है। तो कैसा लगा आपको biscuit के बारे में जानकर? अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ-साथ शेयर भी कर दें।